YouTube channel medical and nurses hub. तो आज हम यहाँ पे बात करने वाले हैं पीईबी, MPPEB में जिन भी लोगों ने एग्ज़ाम दिया था उसका रिज़ल्ट है जो अनाउंस हो गया है। 2150 वैकेंसी निकाली गई थी, 2150 पोस्ट थी, जिसका एग्ज़ाम है जो कंडक्ट करवाया गया था। तो I think two three month के बाद ही रिज़ल्ट आया है। तो प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड ने result announced कर दिया गया है। तो हम यहाँ पर officiaL WEBSITE ओपन करेंगे। तो ये देखिए होम पेज पर ही लेटेस्ट अपडेट में दिख रहा है result Group 5, जिसमें pharmacist, lab technician, nursing sister tutor था, STAFF NURSE की पोस्ट पर था और रेडियोग्राफर, आई technician and lab attendant की पोस्ट पर जो एग्ज़ाम कंडक्ट करवाए गए थे उन सभी का रिजल्ट है जो आ गया है। तो इसमें STAFF NURSE के लिए 525 पोस्ट थी, मेल नर्स के लिए 222, Lab technician के लिए 347, Pharmacist के लिए 67, रेडियोग्राफर के लिए 233, आई technician के लिए 67 एंड लैब अटेंडेंट के लिए 155। तो यहाँ पर आपको अपना application ID, roll number and date of birth डाल के और जो यहाँ पर 38 प्लस 10 है इसको जैसे ही एंटर करेंगे तो आपका रिजल्ट है जो आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पर जिन भी लोगों ने एग्ज़ाम दिया था, मैं आपको एक बार और रिपीट कर देती हूँ कि pharmacist, lab technician, male staff nurse, staff nurse, nursing tutor, radiograph, eye technician और लैब अटेंडेंट, तो इन सभी के result announced हो गए हैं। एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया गया था 2020 में और अभी है 2021। तो जिन भी लोगों ने पेपर दिया हो वो लोग अपना रिज़ल्ट ज़रूर चेक कर लें। और आपको किसी भी तरीके के डाउट्स हो रिज़ल्ट को लेके तो आप लोग मुझे मेरे व्हाट्सएप नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। कॉल ना करें आप लोग, जितना हो सके तो आप लोग क्या करें, व्हाट्सएप पर यहाँ पर ये रही कट ऑफ कि कट ऑफ कितनी रहेगी, तो ये कट ऑफ भी यहाँ पर दी हुई है, किस कैटेगरी के लिए कितनी कट ऑफ रही है, तो आप लोग यहाँ पर कट ऑफ भी चेक कर सकते हैं। आप लोग को कुछ नहीं करना, officiaL WEBSITE पर जाके सभी चीज़ें आप लोग अच्छे से चेक कर सकते हैं, किस कैटेगरी के लिए क्या कट ऑफ रही है और कितनी वैकेंसी थी। तो वैकेंसी के बारे में आपको बता चुकी हूँ, यहाँ पर आपको कट ऑफ भी मिल जाएगी। इस तरीके से आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं।
तो यहाँ पर इसमें STAFF NURSE के लिए कट ऑफ आई थिंक नहीं आई थी, बाकी सभी पोस्ट के लिए आ गई थी। यहाँ पर रिजल्ट नोट, अ, दिख रहा है, सॉरी मेरा यहाँ पर। तो यहाँ पर ये अपडेट, अ, जब भी आप इस officiaL WEBSITE को चेक करें कहीं की भी, तो पूरे नोटिफिकेशन उसके एक बार चेक ज़रूर कर लें। 12 मई को result announced किया गया है, यहाँ पर कट ऑफ भी दे दी गई है, रिजल्ट नोट भी यहाँ पर दिया गया है कि रिज़ल्ट है जो अनाउंस हो गया है। ये देखिए प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड ने परीक्षा परिणाम घोषित कर दिया है। तो यहाँ पर जिन भी लोगों ने टोटल देखो ये बताया गया है यहाँ पर नौ हज़ार सॉरी बानवे हज़ार चार सौ तैंतीस ऑनलाइन फॉर्म है जो फिलअप करवाए गए थे। इसमें अलग-अलग पदों के लिए टोटल 25 विभिन्न प्रश्न पत्र से बाई तक जो कोड दिया गया था वो है प्रश्न पत्र के का परिणाम तैयार नहीं किया गया है। बाकी सभी को है जो एग्ज़ाम जिन भी लोगों ने दिया था तो उनके यहाँ पर बता दिए गए हैं। पोस्ट कोड यहाँ पर ए है, तो यहाँ पर जो पोस्ट कोड दिया गया है के वाला, उसमें यहाँ पर उसका उनका रिज़ल्ट है जो अभी नहीं आया, उनको अभी वेट करना होगा, साफ-साफ कहा गया है। तो आई थिंक पोस्ट कोड के में जो पोस्ट कोड के रहा है इसमें नर्सिंग से रिलेट करते हुए एग्ज़ाम को रखा गया था। बाकी सभी के रिज़ल्ट है जो आ गए हैं, बट आप लोग एक बार इसको चेक ज़रूर कर लेना। तब भी आपके कोई डाउट्स हों, क्वेरीज हों, तो आप लोग यहाँ पर मेरे व्हाट्सएप नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। So guys, thank you for watching us. Bye bye.